नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। JRF Hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन पढ़ रहे थे दोस्तों, जिसमें हमने लगभग आपका जो रस संप्रदाय था वो कंप्लीट कर लिया था, जिसमें हमने रस निष्पत्ति और साधारणीकरण के बारे में भी पढ़ लिया था। लगभग हमारे दस इसमें पार्ट्स हमने कर लिए हैं साहित्यशास्त्र से रिलेटेड। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप जो हमारी इकाई तीन के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने आपका जो काव्यशास्त्र है, खासकर जो भारतीय काव्यशास्त्र है, उसके बारे में कंप्लीट पढ़ लिया था कि कौन-कौन से प्रमुख जो कवि रहे हैं या आचार्य रहे हैं हमारे संस्कृत के, और काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजन के संदर्भ में वो कौन-कौन सी चीज़ें कहते हैं। और यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए यहाँ से ये वाला जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और इसलिए आप लोगों ने अगर अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो एक बार उनको आप देखिए, ताकि आप जो है आगे जो आपकी यूजीसी नेट की परीक्षा अभी 2021 में होने जा रही है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो। तो आज हम इसमें देखेंगे जो साहित्यशास्त्र जो हमने अभी तक पढ़ लिया है, इसकी हमारी ये हालांकि पहली प्रश्नोत्तरी है, लेकिन इसके अलावा और भी हमने प्रश्नोत्तरियाँ जितने भी हमारे यूनिट्स हमने अभी कवरअप किए हैं यूजीसी नेट की तैयारियों के अंतर्गत, तो हमने जो आपकी एक प्लेलिस्ट और बनाई हुई है जिसमें हमारे Mock Test हैं और साथ ही साथ एम सी क्यूज़ के नाम से भी हमारी कुछ एक प्लेलिस्ट बनी है। तो आप जो Mock Test वाली हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा Mock Test हमने इसमें रख दिए हैं जो यूजीसी नेट के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आज का जो हमारा ये क्विज़ है, देखिए जो प्रश्नोत्तरी हम लेके आए हैं, इसमें मेनली हमने जो आपका साहित्य शास्त्र रखा है, जो जो चीज़ें मैंने इससे पहले आपको साहित्य शास्त्र के अंतर्गत पढ़ाई थी वो रख दी हैं। और इसके अलावा जो भी चीज़ें हम अपने लेक्चर्स में बताते हैं यूट्यूब में, यहाँ पर उनसे रिलेटेड जितने भी हमारे प्रश्न और बनते हैं क्विज़ के माध्यम से हम टेलीग्राम ग्रुप में भी क्विज़ करते रहते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। बहुत सारे प्रश्न हम वहां पर discuss करते ही रहते हैं। तो चलिए अब बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की और प्रश्नोत्तरी की शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या एक से, और देख लेते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो जितने भी आज मैंने प्रश्न रखे हैं, देखिए यहाँ से मेनली आपका जो काव्यशास्त्र है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप देखते हैं कि स्थापना और तर्क वाले प्रश्न और इस तरीके से जो कथन वाले प्रश्न आते हैं कि आपको चार पांच कथन दिए गए हैं, उनमें से सही और गलत छांटने होते हैं, इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। और साथ ही साथ आपको जो क्रमानुसार रखने को कहा जाता है, या तो कुछ रचनाएं होंगी या फिर आपके जो प्रमुख काव्यशास्त्रीय आचार्य हैं उनको दे दिया जाता है। तो मैंने वही पैटर्न अपनाया है जो भी आपको यूजीसी नेट में जिस तरीके से पूछा जाता है। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, देखिए कि असंगत कथन का चयन करने को कहा गया है। तो देखिए भरत मुनि ने रस और भाव का विवेचन नाट्यशास्त्र के षष्ठ और सप्तम अध्यायों में किया है। तो ये वाली बात हम अपने जब हम इस साहित्यशास्त्र वाली Unit 3 को कर रहे थे तो पहले ही लेक्चर्स में हमने ये चीज़ अच्छे से पढ़ ली थी, जो आप भरत मुनि के नाट्यशास्त्र की हम बात कर रहे हैं और इनकी जो प्रसिद्ध रचना ये मानी जाती है। और भरत मुनि का जो समय है देखिए वो कब है, दूसरी शती के आसपास माना जाता है। और इसमें इन्होंने क्या किया है, आपके जो छठवां और सातवां अध्याय है इसमें इन्होंने किसका विवेचन किया है, रस और भाव का विवेचन किया है। और कितने रसों की इन्होंने परिकल्पना की है इसमें, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कई बार इसको भी पूछा जाता है कि भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में कितने रसों का इन्होंने वर्णन किया है, तो वो हैं 8 रस इन्होंने माने हैं। ठीक है, आगे देखिए भामह ने काव्य रस की बात करते हुए रस को अलंकार और विभाव को रस माना है। तो ये बात भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बिल्कुल सही बात है। तो पहला कथन हमारा बिल्कुल सही है, दूसरा कथन भी क्या है, सही है। तो भामह की जो रचना है देखिए काव्य अलंकार, उसमें इन्होंने क्या कहा है कि काव्य रस की बात करते हुए रस को अलंकार और विभाव को इन्होंने क्या माना है, रस माना है। तो ये चीज़ भी हम पहले ही पढ़ चुके हैं, है ना। आगे देखिए दंडी ने माधुर्य गुण को रस का पर्यायवाची माना है। इस चीज़ को भी हमने discuss किया हुआ है जब हम रस के साधारणीकरण के संदर्भ में बात कर रहे थे, तो वहाँ पर हमने इस चीज़ को अच्छे से पढ़ा हुआ था। ठीक है, और रस संप्रदाय के ऊपर भी हमने पूरे 2-3 लेक्चर देखे रखे हैं, आपका रस निष्पत्ति के ऊपर, आपका साधारणीकरण के ऊपर, है ना। तो आप एक बार उसको भी देखेंगे तो आपके लिए ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने वाले हैं। ठीक है, तो पर्यायवाची माना और अलंकारों का ध्येय काव्य को रसमय स्वीकार करना है। ठीक है, तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। रुद्रट ने पूर्ववर्ती अलंकारवादी आचार्यों के दृष्टिकोण को स्वीकार करते हुए इसको अलंकार में अंतर्भूत किया है। तो ये बात क्या है, ये बिल्कुल गलत है कि रुद्रट ने क्या किया है, उन्होंने जो अलंकारवादी आचार्य के दृष्टिकोण को उन्होंने क्या किया, स्वीकार नहीं किया है। तो विकल्प नंबर 4 इसमें क्या होगा, ये गलत होगा। तो इस तरीके के प्रश्न आप देखते हैं कि यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो ऐसे प्रश्नों के लिए आपने तैयार रहना है। ये कोई रटने की बात नहीं है, यहाँ पर आपको सिंपली चीज़ों को समझना है कि किसने कौन सी चीज़ कही है। बार-बार आप चीज़ों को पढ़ते जाएंगे तो आपको ये याद होती रहेंगी, तो इसलिए आप इनको देख सकते हैं। हमारे जो और भी Mock Test बने हैं उनको भी देख सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 2। दूसरा प्रश्न है देखिए स्थापना और तर्क, और kavyashastr से बहुत ज़्यादा प्रश्न आपको स्थापना और तर्क से देखने को मिलेंगे। चाहे आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो वहाँ पर स्थापना और तर्क से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे ही जाते हैं, कविता के संदर्भ में या फिर आपको रस के संदर्भ में, ठीक है, या फिर आपको जो दूसरी चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड चीज़ें बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं कविता के संदर्भ में, है ना। इस तरीके से आपको अलंकारों के संबंध में पूछा जाता है, बिंब के संदर्भ में पूछा जा सकता है। तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पर देखिए रस का निर्णायक सहृदय होता है। तो स्थापना में ये क्या कह रहे हैं कि जो रस का निर्णायक है वो क्या है, सहृदय है। सहृदय का मतलब जो आपका पाठक है या जो उसको नाटक को देखने वाला है, ठीक है, क्योंकि सहृदय रस का समीक्षक होता है। तो देखिए स्थापना और तर्क, तो ए सही या आर गलत है, या फिर ए गलत आर सही है, या फिर दोनों ही गलत है या दोनों सही है। तो यहाँ पर हमने पहली चीज़ क्या देखनी है कि जो रस का निर्णायक कौन होता है वो सहृदय है। तो सहृदय क्या है, देखिए वो आपका पाठक है या श्रोता है या दर्शक है, ठीक है, तो उसको हम मान सकते हैं कि वो रस का क्या है, निर्णायक माना जा सकता है। लेकिन जो सहृदय बात की आगे बात कर रहा है कि वो रस का समीक्षक होता है, तो ये बिल्कुल गलत बात है। तो इसलिए ए सही होगा और आर इसमें गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका जो सहृदय होता है देखिए वो रस का समीक्षक नहीं हो सकता, क्योंकि आपका जो सहृदय है वो तो हर कोई हो सकता है, लेकिन समीक्षा करने के लिए उसके पास क्या होना चाहिए, उचित आपके पास ज्ञान होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए कि वो उसकी समीक्षा भी कर सके। आनंद तो हर कोई ले लेता है ना। आप मान लीजिए आप कोई मूवी देखते हैं, लेकिन उस मूवी को अगर अच्छे तरीके से किसी को व्याख्यायित करना पड़े या बताना पड़े तो अच्छा जो नरेटर है वो हर कोई नहीं हो सकता है। तो इसलिए इसने कहा है कि वो समीक्षक नहीं होता है आपका जो सहृदय होता है, प्रत्येक सहृदय। और इसके संदर्भ में आपने एक और चीज़ भी कही है, देखिए मैंने आपको इससे पहले भी बताई थी कि ये प्रश्न मैं आपके लिए भी छोड़ रहा हूं कि किसने ये माना है कि हर कोई व्यक्ति क्या है, सहृदय नहीं है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो आप पीछे वाले लेक्चर्स को एक बार ज़रूर देख लें, वहाँ पर हमने ये चीज़ें जहाँ पर हमने साधारणीकरण के संदर्भ में कहा था वहाँ पर हमने इसको अच्छे से बताया हुआ है। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या दो का जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक सही, ए सही है और आर गलत है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, देखिए कविता सुस्पष्ट संगीत है, काव्य हेतु के संदर्भ में यह कथन किसने कहा है? तो देखिए काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन और काव्य लक्षणों के संदर्भ में ये चीज़ आपको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से या तो आपको इस तरीके का कथन दिया जाएगा या फिर आपके जो काव्य हेतु कौन-कौन से माने जाते हैं, है ना, तो ये चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर ये वाला प्रश्न रख दिया है। देखिए कविता सुस्पष्ट संगीत है, काव्य हेतु के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो देखिए ये बात किसने कही है, ये बात आपके जो पाश्चात्य या अंग्रेजी जो समीक्षक रहे हैं जॉन ड्राइडन, उन्होंने इस चीज़ को कहा है कि पोइट्री इज आर्टिकुलेट म्यूजिक। तो ये किसने बात कही थी? ये बात कही थी आपके जो कवि ड्राइडन हुए हैं उन्होंने, ठीक है। तो हालांकि इस जो इनकी ये परिभाषा है तो इसकी कई बार आलोचना भी होती रहती है कि, कि क्योंकि ये क्या है, सर्वत्र सत्य नहीं मानी जाती है, ठीक है। कहते हैं कि जो अनेक जो गीत जो गाए जाते हैं वो सभी काव्य की विशेषताएं नहीं रखते, तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि जितना भी आपका संगीत होता है वो काव्य नहीं है, है ना। संगीत कविता का क्या है, एक पक्ष माना जा सकता है, लेकिन संगीत जो तत्व है काव्य का अनिवार्य अंग नहीं माना जा सकता। ये चीज़ अपने आप में समझने की ज़रूरत है, क्योंकि आप देखते हैं कि जो हमारे जो गीत होते हैं वो क्या है, काव्य नहीं है। आपकी जो कविता है वो गद्यमय भी होती है और पद्यमय भी आज की डेट में हो सकती है। देखिए आप आधुनिक दौर में देखेंगे तो लयात्मकता या जो संगीतात्मकता है वो ज़रूरी नहीं है काव्य के लिए। तो ड्राइडन की ये परिभाषा अपने आप में सत्य नहीं मानी जाती। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चार है, देखिए क्रम से रखिए। तो ऐसा प्रश्न भी आपको यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछा ही जाता है। तो यहाँ पर क्रम से जो रचनाएं हैं वो पूछी गई हैं, उनको रखने को कहा गया है।
तो यहाँ पर मेनली है देखिए सबसे पहले काव्यादर्श रखा गई है। तो काव्यादर्श अगर आपको पता है कि किसकी रचना है तो ये दंडी की रचना है, और दंडी का जो समय माना जाता है देखिए ये था सातवीं शती। उसके बाद तो अगला है देखिए जो ध्वन्यालोक है, तो ध्वन्यालोक किसकी रचना है, ये है आपके आनंदवर्धन की। आनंदवर्धन का जो समय था ये था नौवीं शती। तो फिलहाल तो अभी हम ठीक चल रहे हैं, ठीक है ना। आगे है देखिए आपका काव्य प्रकाश, तो काव्य प्रकाश के जो रचनाकार हैं वो है मम्मट, और इनका समय था ग्यारहवीं शती, ये भी ठीक है। अब साहित्य दर्पण, तो साहित्य दर्पण के रचनाकार किसको माना जाता है, देखिए ये माना जाता है विश्वनाथ जी को, ठीक है। और विश्वनाथ जी का जो समय है वो क्या है, वो चौदहवीं शती है। तो ये वाला प्रश्न जो है इस तरीके से आपका ए विकल्प ही सही होगा, ठीक है। या तो आपको रचनाएं दी दी जाएंगी या फिर आपको यहाँ पर जो आपके कवि आचार्य हुए हैं संस्कृत के उनको ही दिया जाता है। और ये प्रश्न मैक्सिमम टाइम आप देखते हैं कि यहाँ से इस तरीके से प्रश्न बनता ही बनता है, तो इसलिए आपने इसको याद रखना है, चाहे इनकी रचनाएं हों चाहे फिर आपके कवि आचार्य हुए हों, उनको भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पाँच है। देखिए काव्यादर्श में है, तो देखिए काव्यादर्श में क्या चीज़ है, छः परिच्छेद है या 650 श्लोक हैं। तो अगर आपने पहले हमारे लेक्चर्स को अच्छे से समझा होगा, देखा होगा, तो आपके लिए ये प्रश्न तो बिल्कुल ही ईजी है, सिंपल सा प्रश्न है। तो इसमें क्या है देखिए चार परिच्छेद हैं और लगभग 650 श्लोक हैं। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। और काव्यादर्श किसकी रचना है, ये दंडी की रचना मानी जाती है। इससे पहले वाले प्रश्न में हमने इस चीज़ को देख लिया था। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या छह, कश्मीर निवासी नहीं है। तो आपके जितने भी आचार्य हुए हैं उनके आपको जन्म स्थान या जन्म वर्ष ये भी याद रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हमने रखा है कि आप देखते हैं मैक्सिमम जितने भी आपके कवि आचार्य जो संस्कृत के हुए हैं वो कहीं ना कहीं आपके कश्मीर से संबंध रखने वाले हैं। तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि आपके जो अन्य यहाँ पर हैं कि जो कश्मीर के निवासी नहीं हैं, तो इसमें जो आपके रुइयक हैं देखिए ये कश्मीर से हैं, विश्वनाथ कहाँ से हैं, उड़ीसा से हैं, और आपके मम्मट कश्मीर के हैं, जबकि जगन्नाथ कहाँ से हैं, ये आपके आंध्रा के हैं। तो दो और चार इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या है, सही उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या सात, कविता मूलतः जीवन की आलोचना है, यह कथन किसका है? तो ये कथन इसलिए मैंने रखा है, हालांकि इस कथन इस प्रश्न को हम टेलीग्राम ग्रुप में discuss कर चुके हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें, देखिए अगर हम बात करें प्रेमचंद की, तो प्रेमचंद जी ने कहा था कि काव्य क्या है, वो जीवन की आलोचना है। तो यहाँ पर बोला है कविता मूलतः जीवन की आलोचना है, तो ये किसने कहा है, ये मैथ्यू अर्नोल्ड ने कहा है काव्य के संदर्भ में, कविता के संदर्भ में कि कविता क्या होती है, ठीक है। तो इसको आपने याद रख लेना है कि इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि अर्नोल्ड और प्रेमचंद में, तो इसलिए मैंने दोनों विकल्प यहाँ पर रख दिए थे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या आठ, साधारणीकरण को व्यवस्थित ढंग से प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो ये एक चीज़ तो हम जानते हैं कि साधारणीकरण को जो है अगर हम इसको बात करें कि इसका प्रवर्तक किसे माना जाता है, ठीक है, तो वो तो भट्टनायक को माना जाता है। यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि इसको व्यवस्थित ढंग से प्रतिष्ठित किसने किया है ना, मान सम्मान या प्रतिष्ठा किसने प्रदान की, तो वो है आपका विकल्प नंबर चार, देखिए अभिनव गुप्त। तो अभिनव गुप्त ने इसको क्या किया, ज़्यादा प्रतिष्ठित किया। आविर्भाव अगर बात कर जाए तो ये किसने माना है, साधारणीकरण, वो माना जाता है भट्टनायक ने इसको प्रवर्तित किया, लेकिन प्रतिष्ठित करने का श्रेय जाता है अभिनव गुप्त जी को। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या नौ, इसमें ये कहते हैं कि साधारणीकरण के स्थान पर दोष दर्शन की स्थापना किसने की है। तो ये प्रश्न भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि साधारणीकरण के स्थान पर दोष दर्शन। तो रस निष्पत्ति में जब साधारणीकरण की हम बात कर रहे थे तो वहाँ पर हमने इस प्रश्न को अच्छे तरीके से discuss इसके बारे में भी किया हुआ है कि जो आपका साधारणीकरण है उसमें इन्होंने दोष दर्शन की बात किसने की है, तो ये है देखिए पंडित राज जगन्नाथ। ठीक है, तो इन्होंने माना कि जो साधारणीकरण अन्य विद्वानों ने जिसको कहा इसको इन्होंने दोष दर्शन नाम दिया है, तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या दस, जगन्नाथ ने साधारणीकरण के संदर्भ में किसका उदाहरण दिया है। तो इससे पहला भी जगन्नाथ से रिलेटेड प्रश्न था, अगला प्रश्न भी जगन्नाथ से। देखिए रस गंगाधर इनकी प्रसिद्ध रचना है, उसके बारे में भी पूछा जा सकता है, और अठारहवीं सदी के आसपास इनका समय माना जाता है। तो इन्होंने जो उदाहरण दिया था साधारणीकरण के संदर्भ में, तो ये दिया दुष्यंत और शकुंतला का उदाहरण। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह देख लेते हैं, काव्य की प्रेरक वृत्तियां कितनी हैं। तो देखिए काव्य की प्रेरक वृत्तियों से हम लोग क्या समझते हैं। देखिए आपने देखा होगा कि हमने इससे पहले जो काव्य हेतु माने थे, काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजन, सॉरी काव्य हेतु में जो हमने चीज़ें मानी थी कि कौन कौन से हैं, प्रतिभा है, आपका व्युत्पत्ति है, और उसके साथ ही साथ नेक्स्ट जो काव्य हेतु माना जाता है आपके अभ्यास। ठीक है, ये तीन माने जाते हैं काव्य हेतु। लेकिन इसके अलावा हम देखते हैं कि जहां पर प्रतिभा व्युत्पत्ति के रहने पर भी क्या हो जाता है, आपके काव्य की रचना नहीं हो सकती है। कि आपके पास प्रतिभा भी है, है ना, आपके पास व्युत्पत्ति भी है, लेकिन आपके पास जो अभ्यास भी है, इसके अलावा ये कहते हैं कि इसके अलावा भी आप रचना नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके अलावा कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे आपको काव्य कर सकते हैं, उन्हें ही हम क्या कहते हैं, काव्य की प्रेरक वृत्तियाँ कहते हैं, या वहाँ काव्य की प्रेरणा देने वाली जो शक्तियां हैं उनको, उनसे भी काव्य की रचना होती है। कि हम कई बार प्रेरित होते हैं, उससे हमें क्या मिलती है, जो आपको प्रेरणा एक तरीके से मिलती है, तो वही क्या मानी जाती है, काव्य की प्रेरक वृत्तियां मानी जाती हैं। और ये मेनली कितनी है, ये तीन है। तो कौन कौन सी हैं ये तीन, देखिए इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसमें सबसे पहले आत्माभिव्यक्ति आता है, फिर सौंदर्य के प्रति आकर्षण, और थर्ड वन इज आपका जो कौतुक है, है ना, कौतूहल जिसको माना जाता है वो। तो ये तीन जो काव्य की प्रेरक वृत्तियां मानी जाती हैं, ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। और काव्य हेतु के संदर्भ में इनको लिया जाता है। काव्य हेतु हमने पहले बता दिया कि तीन है आपके, प्रतिभा है, अभ्यास है और आपके व्युत्पत्ति है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बारह है। देखिए व्युत्पत्ति की अभी हमने बात की तो यहाँ पर व्युत्पत्ति से रिलेटेड ही प्रश्न पूछा गया है कि काव्य के तीन हेतु हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। व्युत्पत्ति को बहुज्ञता किसने माना है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा व्युत्पत्ति के बारे में और आपका जो नेक्स्ट जो लास्ट में आता है अभ्यास, इसके बारे में जो भी बातें कही होगी अधिकतर जो किसने कहा है वो राजशेखर ने ही कहा है। तो अगर व्युत्पत्ति को बहुज्ञता की बात कही जाए तो वो भी किसने मानी है, वो राजशेखर जी ने ही मानी है। तो इसका जो सही उत्तर होगा यहाँ पर यह होगा विकल्प नंबर दो, बहुज्ञता किसका है, राजशेखर का है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह, स्थापना और तर्क वाला ही प्रश्न हमने यहाँ पर रखा है। देखिए तो स्थापना में इन्होंने लिखा है कि काव्य का आनंद लोकोत्तर और अनिर्वचनीय होता है। तो ये चीज क्या है, बिल्कुल आपके ठीक है कि आपका जो काव्य का क्या आनंद क्या है, लोकोत्तर और अनिर्वचनीय होता है। तर्क क्या कहते हैं देखिए, क्योंकि रस को ब्रह्मानंद का समानार्थी कहा गया है, तो ये वाली बात भी क्या है, सही है। तो इसलिए आपके जो दोनों कथन है वो दोनों के दोनों सही हैं। तो स्थापना और तर्क वाले प्रश्नों के लिए भी आपने याद रह, आपने तैयार रहना है, क्योंकि ये वाले प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा कहते हैं कि सर हमें ये चीज़ें याद नहीं रहती है, इनको किस तरीके से करना है। तो इसको करने का तरीका तो एक ये है कि एक तो आपको अगर आप ज़्यादा पढ़ते हैं तब तो आपके लिए बेनिफिशियल है कि आपने चीज़ों को बारीकी से पढ़ा है, लेकिन उसके अलावा भी अगर आप देखेंगे कि आपको ये चीज़ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही है, तो आप स्थापना में देखिए कि जो चीज़ पहले कही है वही चीज़ आगे अच्छे तरीके से डिफाइन किया हुआ है, क्या वो उस चीज़ को व्याख्यायित कर रही है, तो ज़्यादातर चांसेस रहते हैं कि दोनों सही हो सकते हैं, लेकिन अमूमन हर बार ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और आप देखेंगे कि अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर में देखेंगे तो बहुत सारे प्रश्न इसमें रिपीट भी होते रहते हैं, थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछा जाता है। तो आप प्रीवियस ईयर पेपर को एक बार ज़रूर देख लें, वहाँ से भी कई बार उठा ली जाती हैं ये चीज़ें, हालांकि अब ये कम भी पूछी जा रही हैं, तो वो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौदह है। देखिए संस्कृत में यदि भानुदत्त ने छल नामक नए संचारी भाव का उल्लेख किया है तो हिंदी में किसने किया? देखिए संचारी भाव, इनको अन्य नाम से किस नाम से जाना जाता है, व्यभिचारी भाव भी कहा जाता है। तो आपके जो संचारी भावों की संख्या कितनी मानी गई है, ये मानी जाती है तैंतीस। लेकिन दो व्यक्ति ऐसे हुए हैं, एक का नाम इन्होंने पहले ही बता दिया कि एक तो भानुदत्त जी खुद हैं, ठीक है, दूसरे कौन हैं जिन्होंने संचारी भावों की संख्या तैंतीस में एक और जो छल नामक जो आपका संचारी भाव है उसको ऐड किया है और इनकी संख्या चौंतीस मानी है। तो संस्कृत में तो हो गया आपके भानुदत्त, और हिंदी में कौन है देखिए, तो हिंदी में है आपका जो विकल्प नंबर चार है देखिए देव। इन्होंने भी क्या माना है कि छल नामक जो संचारी भाव है ये चौंतीसवां संचारी भाव इन्होंने माना है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अब हम आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। इसमें देखिए कौन सा प्रश्न है कि काव्य शोभाकरान धर्मालंकार प्रचक्षते। ठीक है, काव्य जो है काव्य की शोभा को बढ़ाने वाले जो है अलंकार होते हैं, ये किसने माना है? तो ये बात कही है देखिए आचार्य जो आपके दंडी हुए हैं, ठीक है। तो आचार्य दंडी जो भामह का काव्य अलंकार है देखिए, हालांकि अलंकार जो संप्रदाय है या अलंकार का प्रवर्तक किसको माना जाता है, भामह को माना जाता है, और दंडी ने उसको परिभाषित किया है। तो सर्वप्रथम परिभाषित करने का श्रेय किसको जाता है, ये आचार्य दंडी को जाता है। और इन्होंने क्या कहा है, काव्य शोभा करान धर्मालंकार प्रचक्षते। तो ये थे दोस्तों आज के पंद्रह प्रश्न। अगर इन पंद्रह प्रश्नों में मुझसे कहीं पर कोई गलती हो गई हो या किसी प्रश्न का उत्तर मैंने गलत बता दिया हो या कुछ आपको डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक हमसे कह सकते हैं, और ताकि हर विद्यार्थी तक सही तरीके से सही जानकारी पहुंच सके। इसके अलावा आपका कोई भी सुझाव हो तो आप मुझे बता सकते हैं, आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं या फिर हमारे टेलीग्राम में जुड़ के वहाँ पर हमसे अपने विचार साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, प्रश्न अच्छे लगे हों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो best wishes, all the very best, thank you so much.